के साथ आता है। स्टेनोग्राफर में वैशाली मैं आपको बताती हूँ, स्टेनोग्राफर की बात कर रहे हो ना, स्टेनोग्राफर में आप आठ दस मार्क्स कम रह गए वही बहुत होगा, वरना मैं आपको एकदम कॉन्फिडेंटली कहती हूँ सौ में नब्बे आराम से लाता है बच्चा। क्यों? दस पैसिव वॉइस है, दस नरेशन है, पैसेजेस आराम हो, आराम से हो जाते हैं क्योंकि बहुत आसान होते हैं उसमें, ठीक है। और उसके बाद detecting error, sentence improvement, filling the blanks वगैरह सब बाएं हाथ का खेल होगा, क्योंकि स्टेनोग्राफर का पेपर थोड़ा नीचे होता है। उसका रीजन मैं बताती हूँ क्यों नीचे होता है, क्योंकि स्टेनोग्राफर में सारे ssc वाले दे देते हैं, सोचते हैं अच्छा स्टेनोग्राफर है दे दो, फिर कहते हैं अच्छा शॉर्ट हैंड सीखना है सीख लेंगे। बेटा शॉर्ट हैंड सीखने में आपको कम से कम छह महीने लगते हैं, कम से कम छह महीने। शॉर्ट हैंड इतना आसान नहीं होता, तो वहां जाके सब खत्म। तो इसलिए लोग पेपर आसान करते हैं ताकि मैक्सिमम कैंडिडेट्स आ सके, ताकि उसमें से सिलेक्शन कर सके। इसलिए श्योर शॉट अगर किसी को नौकरी चाहिए तो शॉर्ट हैंड भी सीख लो, ठीक है। हु और हुम विच वाला क्या यार, सब कुछ समझाने के बाद फिर से बता दो, अभी नहीं, अब आप फिर से देख लेना। थर्ड में आओ और नाइन्थ में आओ, सुनो ध्यान से। हम ऐसे सोचते हैं दिमाग में, अच्छा you subject है, ये वर्ब है तो ये ऑब्जेक्ट है। अच्छा you feel, तो you feel जो है you subject है तो फील वर्ब है तो ये ऑब्जेक्ट होगा। ऐसा नहीं है, सुनो ऐसा नहीं है। थर्ड और नाइन्थ में ध्यान देना, जानबूझकर आपको ये बीच में एक सेंटेंस दिया हुआ है ताकि आपका कंटिन्यूएशन ब्रेक हो, और जब कंटिन्यूएशन ब्रेक होगा ना तो आप थोड़ा सा कंफ्यूज करोगे, और कंफ्यूज किया, ठीक है, कंफ्यूज किया, अगर आपने कंफ्यूज किया तो कंफ्यूज करने से क्या होगा, फिर आपको लगेगा अच्छा you subject है, ये तो वर्ब है, यहां पे होम होगा। ध्यान से सुनो मैं क्या कहना चाह रही हूं, मैं कहना चाह रही हूं तुम्हें क्या लगता है कौन दोषी है, तुम्हारे अनुसार कौन दोषी है। इसका मतलब है तुम्हारे अनुसार कौन दोषी है, तो तुम्हारे अनुसार को अगर मैं हटा भी दूं तो मैं पूछना चाह रही हूं कौन दोषी है, who is guilty, subject. मैंने काटा है इसीलिए ताकि आप देख लो, काटने का मतलब सिर्फ मेरा यही है कि वो एसेंशियल भाग नहीं है, नहीं होता तब भी चलता। फिर मैं पूछ रही हूं तुम्हें क्या लगता है कौन जीतेगा, तुम्हें क्या लगता है कौन जीतेगा, तुम्हें क्या लगता है। अरे यार तुम्हें क्या लगता है का कोई मतलब ही नहीं यहाँ पे, हटाओ उसको, अभी इसको माइनस करके चलो। तो मैं पूछना चाहूंगी क्या कौन जीतेगा, who will win. देखो who will verb है ना, समझ में आया? इसका मतलब है कभी-कभी आप एक कंटिन्यूएशन को ब्रेक किया जाएगा, बीच में कुछ इररेलेवेंट बातें डालकर आपको सिर्फ देखना है कि यहाँ पे मैं बेसिकली हु के बाद आना क्या चाहिए था, who is guilty in your opinion, है ना, who will win the race according to you, तुम्हारे अनुसार कौन जीतेगा। क्लियर हो गया? इसीलिए देखो थर्ड का आंसर हु है और नाइन्थ का भी आंसर हु है। बताओ कोई प्रॉब्लम यहां तक? क्लियर? बस अब बताओ मैंने क्या सिखाया आपको? मैंने ये सिखाया, देख लो, मैंने ये सिखाया who in place of subject, whom in place of object, object, which, अरे यार which तो बहुत इंपॉर्टेंट है एक सेंस में कि क्यों ना हम इतना दिमाग क्यों खराब करें, अर्थ कौन सा अर्थ निकलता है, यानी कौन सा के सेंस में, कौन सा के सेंस में, मीनिंग में, ठीक है। और नेक्स्ट जो था उसमें और तो कौन सा के सेंस के अकॉर्डिंग अभी एक और बताया था कि ऑफ के पहले, यानी अगर हम ऑफ देखेंगे तो ऑफ प्रीसीडेड बाय, यानी इसके पहले सिर्फ जो आएगा प्रीसीडेड बाय, इन तीनों में से कौन आएगा? इन तीनों में से सिर्फ विच आएगा, ठीक है ना, विच, चाहे no matter which comes for इंसान यानी पर्सन, जानवर एनिमल और नॉन लिविंग, वो किसी के लिए भी आया, ऑफ के पहले हमेशा विच आता है, that is confirmed.
ठीक है, बोलो कोई प्रॉब्लम यहां तक? जो मैंने पढ़ाया था वो मैंने लिख दिया। Whom ऑब्जेक्ट है तो बिगनिंग में कैसे आएगा? अंकित डब्ल्यू एच फैमिली जब क्वेश्चन पूछता है तो हमेशा शुरू में ही आता है। ठीक है, whom also after preposition, yes, इसमें मैंने आ, एक और पॉइंट लिख सकते हैं, यस आफ्टर प्रेपोजिशन, जो पीछे लिखा था उसको यहां भी चाहो तो रिपीट कर दो, आफ्टर प्रेपोजिशन। ये तीन चीजें हैं, है ना। बोलो कोई प्रॉब्लम यहां तक? अब चलो, ये हमने सिर्फ हु, Whom और विच कराया है आपको। अब चलो इसके बाद जो नेक्स्ट पोर्शन है वो नेक्स्ट पेज में। चलिए अब जो मर्जी, Ankit, very good, thank you so much Ankit, आपने मुझे रिमाइंड करा दिया। रुको, आपको नेक्स्ट क्लास में हम उसको ऐड करके भी दे देंगे और उसको समझा भी देंगे। ठीक है, एक मिनट रुकना बेटा, ऐड भी कर देंगे और उसको समझा भी देंगे। जो ये बोला है अभी इसको मुझे उतारने दो। जिनके बाद रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन नहीं आता है ना, वो सेक्शन छूट गया है, वहां रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन में ऐड करना पड़ेगा। चलो यहां था ये। यस मेघना, विच वन लगा देगा ना बेटा आप। अगर ये वन लगा रहे हो यानी कौन सा, जैसे आप वन लगा देते हो ना वो हो जाता है कौन सा, और कौन सा के केस में तो which one ही आएगा ना। ठीक है, कौन सा के सेंस में तो हमेशा विच ही आएगा।
<clears throat> चलो अब आओ नेक्स्ट। अरे इसको कहा था मैंने भेजने के लिए, क्या कर रहा है वो? Filling the blanks with appropriate interrogative pronoun, जो मर्जी लगा लो। अब मैं आप लोग का क्वेश्चंस देख लूं आगे, जल्दी जल्दी करो। नरेशन और टेंस में बेटा ट्वेंटी में ट्वेंटी आएगा, एकदम कॉन्फिडेंट रहो। नरेशन और टेंस में एकदम ट्वेंटी में ट्वेंटी आएगा। चलिए, filling the blanks with appropriate interrogative pronoun. ये किसकी किताब है? हुज बुक इज दिस, यानी किसका, किसकी के सेंस में, किसका के सेंस में, किसकी के सेंस में हमेशा हुज आता है। मैं अभी हुज का और बताऊंगी, डिटेल बताऊंगी, थोड़ा सा रुको। डैश रूम इज दैट, वो रूम किसका है? Whose room is this, whose room is that. अब एक बात बताओ, फर्स्ट और सेकंड में हमने जो हुज लिखा है उसमें क्या ये नॉन लिविंग के लिए हुज है? क्या ये नॉन लिविंग के लिए हुज है? बेटा वेयर उर नहीं चलेगा अभी, अभी मैं खाली हुज की बात कर लूं पहले। Where is your room, where book is that तो नहीं होता है, ये हुज होगा, ठीक है ना। मैंने कहा ये किसकी किताब है, यानी किसी इंसान की तो होगी, तो भी पूछ रही हूं मैं। ये किसकी किताब है, किसका रूम है, यानी कि वो जो बैठे हुए लोग हैं उनसे पूछ रही हूँ किसका रूम है, यानी ये इंसान के लिए बात हो रही है। जरा एक बार नेक्स्ट पेज पे आओ तो फिफ्थ में, the Saraswati is the river, Saraswati वो रिवर है जिसका डिसअपियरेंस, डिसअपियरेंस का मतलब होता है गायब होना, वो एक मिस्ट्री बन के रह गया, वो मिस्ट्री बन के रह गया, मतलब वो एक अभी भी कंफ्यूजन है कि सरस्वती गायब कैसे हो गई नदी। ट्रेडिशनल ग्रामर, अगर मैं मॉडर्न ग्रामर की बात करूं तो ये चलेगा, ट्रेडिशनल ग्रामर की अगर हम बात करें, इसमें ट्रेडिशनल ग्रामर की बात करें तो नहीं चलेगा।
क्या मतलब? अगर हम ट्रेडिशनल ग्रामर की बात करें तो वह ये सरस्वती रिवर है, रिवर के लिए हम बात कर रहे हैं कि जिसका गायब होना, किसका गायब होना, रिवर के लिए। भाई मैंने कहा ये किसकी किताब है, तो मैं लोगों की पूछ रही हूं, लेकिन मैं यही कह रही हूं कि सरस्वती ऐसा रिवर है जिसका गायब होना, तो हुज नहीं होगा। तो कहोगे अच्छा नॉन लिविंग है तो विच लगा दो। अरे नॉन लिविंग है तो विच लगा दिए, भाई सेंटेंस का स्ट्रक्चर भी तो सही होना चाहिए। विच डिसअपियरेंस क्या होता है? इसका मतलब है विच डिसअपियरेंस भी गलत है, तो क्या करें? तो फिर लगाना पड़ेगा द डिसअपियरेंस ऑफ विच। देखो जिसका गायब होना बिल्कुल सही है, लेकिन सेंटेंस का स्ट्रक्चर तो सही करना पड़ेगा ना। क्लियर? अनिल, टीयर थ्री का जहां तक हो चुका है वो आपको वीडियो मिल जाएगा, उसके आगे जब क्लास चलेगा तो फिर उसमें कंटिन्यू हो जाएगा। बैकअप वीडियो में जरा सुमित का उठा, उठाना और ये अभिषेक को भेजो, ठीक है? अब सुनो ध्यान से, क्या मैंने कहा? The Saraswati is the river, the disappearance of which is a mystery, यानी जिसका गायब होना। और यहां पे तो भाई अब समझ में आ गया कि हुज का मतलब है किसका, किसकी किताब है, किसका रूम है। देखो पहला में पूछा है ये किसकी किताब है, दूसरा में पूछा है ये किसका रूम है, है ना। लेकिन ये दोनों तो चलेगा, यहां क्यों गलत हो गया? क्योंकि लिख दिया है मैंने ट्रेडिशनल ग्रामर में we do not use whose for non-living things. Change whose disappearance into the disappearance of which. ठीक है, पर्सोनिफाइड नहीं है बेटा विकास, पर्सोनिफाइड नहीं है यहाँ पे। विच बुक इज दिस भी चलता है, यानी कौन सी किताब है, किसकी किताब है नहीं हो जाएगा फिर, कौन सी किताब है, ठीक है ना। विच बुक इज दिस भी हो जाएगा, चलेगा, ये कौन सी किताब है। मैं हुज पढ़ा रही थी इसलिए हुज कर दिया। अब कहां रहते हो, where do you live. He reach, कब आया, when did he reach. क्यों रो रहे हो, why are you crying. Exam कब स्टार्ट होगा, when will the exam start. देखो मैंने कहा कोई भी प्रेपोजिशन, कोई भी प्रोनाउन जो इसमें फिट हो जाए हम भर लेते हैं, जो इसमें फिट हो जाए हमने भर लिया। देखो जरा, हुज का स्ट्रक्चर वही तो कहा मैंने बेटा, देखो ना हुज का, हुज बुक, सीधा बुक आएगा उसके बाद, हुज के बाद सीधा ऑब्जेक्ट आएगा, फिर इज लगाया, फिर दिस। इसलिए कहा ना हुज का, हुज का स्ट्रक्चर पता है हिंदी मीडियम वाले जनरली गलती कर देते हैं क्योंकि वो स्ट्रक्चर समझ नहीं पाते हैं, क्योंकि ये स्ट्रक्चर को ग्रामेटिकली समझाना मुश्किल है थोड़ा, क्योंकि इसका कोई ऐसा कोई बहुत अप्रोप्रिएट सब्जेक्ट नहीं है। हुज के बाद देखो ना ऑब्जेक्ट है। अभी हम इंट्रोगेटिव प्रोनाउन में ही हैं, अभी हम इंट्रोगेटिव प्रोनाउन में ही थे। अब आते हैं रिलेटिव प्रोनाउन में। तो देखना रिलेटिव प्रोनाउन में अब मैं किसका की जगह पे ज्यादा मैं जिसका बोलूंगी, देखना वेयर वगैरह आ सकता है बेटा, वो आप समझ जाओ, आपको खाली मीनिंगफुल बनाना, आपको जो लगाना आप लगाओ, है ना। I know who has come, मुझे पता है कौन आया है, मैं जानती हूं जो आया है। देख लो क्या कहा मैंने, मुझे पता है कौन आया है, मैं जानती हूं जो आया है। तो कौन और जो मैंने दोनों तो लिखा था ना, इसीलिए हु का जो भी होगा और कौन भी होगा। मुझे पता है वो किससे मिला, ये जिससे मिला वो ऑब्जेक्ट होगा, तो हुम हो गया। मैं जानती हूं वो किससे मिला, मैं जानती हूं वो जिससे मिला, है ना, वो जिससे मिला वो मैं जानती हूं। ट्रेडिशनल इंग्लिश ही पढ़ रहे हैं बेटा हम लोग अभी, क्योंकि हम लोग मॉडर्न इंग्लिश में ज़्यादा ध्यान नहीं दे सकते हैं। मॉडर्न इंग्लिश में बहुत सारे ग्रामर्स होते हैं जो मिस्टेक करते हैं हम लोग, इसीलिए ध्यान से देखो। हमने जो फर्स्ट आपको पेज में दिया था वो मैंने कहा था मुझे पता है जो आया है, मैं जानती हूं आप जिससे मिलके आ रहे हो। देखो इसलिए तो मैंने कहा वहां पे रिलेटिव प्रोनाउन। अच्छा ये जो आपने लिखा है इंट्रोड्यूसेस डिपेंडेंट क्लॉज, ये क्या है? डिपेंडेंट क्लॉज का मतलब और वो क्या है? देखो ध्यान से, डिपेंडेंट क्लॉज का मतलब क्या है? मैं जानती हूं किसको, जिससे वो मिला, ये डिपेंडेंट क्लॉज था। और डिपेंडेंट क्लॉज किस पर निर्भर कर रहा है? भाई मैं जानती हूं इस पर निर्भर करता है। तो जोड़ने के लिए क्या लगाया? Relative pronoun. बोलोगे रिलेटिव प्रोनाउन कैसे हुआ? क्वेश्चन पूछ रहा है क्या? नहीं। मैंने कहा तुम किससे मिले, Whom did you meet, interrogative. मैं जानती हूं तुम जिससे मिले हो, रिलेटिव। समझ में आया रिलेटिव और इंटरोगेटिव? हाँ सोमिल, ये तो मैं देख रही हूं कि मेरा क्लास और मैथ्स का क्लास क्या क्लैश हो रहा है। अब प्रॉब्लम क्या है, मेरा साढ़े तीन का बैच उसमें दिया है, तो साढ़े तीन से पाँच के बाद पाँच से आठ था, लेकिन मेरा मैक्सिमम एडमिशन्स तो मेरे पाँच से आठ के बैच में है, इसीलिए मुझे कुछ देखना पड़ेगा उसका।
हम्म, अभिषेक को एक बार कॉल लगाओ। हो गया? बताओ कोई प्रॉब्लम? <clears throat> चलिए अब आगे देखो जरा ध्यान से। रिलेटिव प्रोनाउन इसलिए कह रहा है क्योंकि हमें यहाँ पे कोई क्वेश्चन तो दिख नहीं रहा है, है ना। नेक्स्ट आइए, मैं जानती हूँ कौन सा लड़का, लड़के की गलती है। मैं जानती हूँ बेटा, एसबीआई पीओ का रुक जाओ बेटा, एसबीआई पीओ का टेस्ट का टाइमिंग कल साढ़े तीन बजे होगा। कल साढ़े तीन बजे मैं एसबीआई पीओ का लूँगी और पाँच बजे मैं, अ, जो चलता है मेरा प्रैक्टिस बैच वो लूँगी, ठीक है। <laughs> मैं समझती हूँ, I know, मैं जानती हूँ कौन से लड़की की गलती है, मैं जानती हूँ जिसकी गलती है। इसका मतलब है कि बॉय इज एट फॉल्ट, कौन से लड़के की गलती है। I know which boy is at fault, यानी अगेन जहाँ पर भी मैंने लिख दिया कौन सा का एहसास हो वहाँ विच आता है, जहाँ पर भी कौन सा का एहसास हो वहाँ विच आता है, वही तो बताया था आपको। अब आओ, द गवर्नमेंट जिसको जनता चुनती है नॉन लिविंग के लिए, विच तो आएगा ही, उसके पास पूरा अधिकार होता है सरकार चलाने का। विच क्यों? नॉन लिविंग के लिए हम विच का प्रयोग करते हैं, इसीलिए इस सेंटेंस में, यहाँ पे पाँचों सेंटेंस में हमने कहीं पर भी देखो क्वेश्चन मार्क नहीं लगाया। अगर कहीं पर भी क्वेश्चन मार्क नहीं लगाया है तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यही है कि ये सारा इंट्रोगेटिव प्रोनाउन यहाँ पे नहीं है। कहाँ है विच? विच बंद, अच्छा दो, हाँ सुनो, हेलो सुनो, ये अधिकतर स्टूडेंट मेरा पाँच से सात वाले हैं, अधिकतर। इनका कहना है कि अगर हम कॉम्बो पैक लेना भी चाह रहे हैं तो मेरा मैथ्स का बैच छूट जाएगा। नहीं, वो तो कर दिया है, टाइमिंग क्लैश कर रहा है ना। अरे मेरा पाँच से सात इंग्लिश है और सवा पाँच से सवा आठ मैथ्स है, तो तुम है ना साढ़े तीन के अकॉर्डिंग तो कॉम्बो रखा है, थोड़ा देखो अगर कहीं मैथ्स का इधर उधर हो सकता है तो मुझे बताओ, बात करो एक बार सर से भी बात कर लो और मुझे बताओ फिर। ओके हो गया, यहाँ तक हम लोग समझ गए। चलिए आइए अब आओ रिलेटिव प्रोनाउन में फिर से एक मिनट टाइम दे रही हूँ, रीड करके देखो।
क्लियर? देख लो। अब सुनो, मेरा फ्रेंड रोहन एक कॉलोनी में रहता है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं बेटा? फोर्थ नंबर में नॉन लिविंग कहाँ है? चलिए फोर्थ नंबर में नॉन लिविंग कहाँ है? गवर्नमेंट क्या आपको लिविंग बीइंग लग रहा है? हाँ, गवर्नमेंट सरकार, उसके अंदर जो है लिविंग बीइंग है बेटा। डायरेक्ट क्लॉज का मतलब बेटा दीपक ये है कि उस डिपेंडेंट क्लॉज, डायरेक्ट क्लॉज नहीं है, डिपेंडेंट क्लॉज का मतलब ये है जो उसके बाद आ रहा है, जो उस पर डिपेंड कर रहा है। I know, I know पर डिपेंड कर रहा है, वो डिपेंडेंट क्लॉज है। <clears throat> ठीक है, अब नाउन का कितना डाउट लूँ यार, रुको। My friend, अब थोड़े दिनों बाद कर लेंगे डाउट्स, पहले इसको खत्म करने दो अब मुझे। My friend Rohan lives in a colony, मेरा फ्रेंड रोहन एक कॉलोनी में रहता है। अब रोहन का नाम तो मैं जानती हूँ, कॉलोनी का नाम अगर नहीं जानती हूँ तो मैं ये कहूँगी ना कि कॉलोनी का नाम मैं भूल गई हूँ, क्योंकि रोहन का नाम तो नहीं भूली हूँ, फ्रेंड का नाम रोहन है। This means colony के लिए हुज लगा रही हूँ, जो कि गलत है। नॉन लिविंग के लिए अभी कहा था ट्रेडिशनल ग्रामर में नॉन लिविंग के लिए हम नहीं यूज करेंगे हुज, तो क्या लगाएँ भाई? ऐसे सीधा सीधा विच नहीं लगाते हैं। The name of which का स्ट्रक्चर हमने दिया था आपको। सेंटेंस का स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है इंग्लिश बोलने के लिए। सिक्स में दैट ज्यादा सुटेबल लग रहा है। <clears throat> नहीं बेटा, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं लग रहा है। सिक्स में बिल्कुल दैट नहीं आएगा। Who is the problem? Shubham, आपने किसी इंसान को प्रॉब्लम बता दिया फिर तो ठीक है। It doesn't matter boy living है या क्या है, आप ये बताओ ना मुझे कहाँ पे, यहाँ पे लड़का जो है उसका नाम तो जानती ही हूँ, नाम किसका भूली हूँ मैं? कॉलोनी का भूली हूँ ना, तो कॉलोनी के लिए हुज लगाया था मैंने, तो वो गलत हो गया क्योंकि कॉलोनी के लिए आप हुज नहीं लगा सकते हो। अब सेवेंथ में क्या बोलूं भरूं, मैं जानती हूँ प्रॉब्लम क्या है, अब मैं जानती हूँ कैसे सुलझाऊं उसे। I know what the problem is, sorry यहाँ पे इज आएगा, what the problem is and how to solve it.
I know, क्योंकि इंट्रोगेटिव नहीं है। I know what the problem is and how to solve it. ठीक है, क्लियर? बोलो कोई प्रॉब्लम? यानी कि आपको ऐसा से भरना है, इस तरह की चीजों से भरना है जिससे कम से कम हमें पता चल जाए कि सेंटेंस का स्ट्रक्चर सही हो गया। इसीलिए यहाँ पे सेंटेंस का स्ट्रक्चर जो था वो हमारा सही हो गया अगर हमने डाला कि प्रॉब्लम क्या है और उसको कैसे सॉल्व किया जाए इससे। क्लियर? चलिए नेक्स्ट आओ। समझ नहीं आ रहा था क्या करूँ मैं, है ना? आकांक्षा, एक ही बात कई बार रिपीट कर रही हूँ, कौन सा के सेंस में विच आता है, कई बार बता रही हूँ। विच का इस्तेमाल नॉन लिविंग एनिमल के लिए होता है, लेकिन ऑफ के पहले भी विच आता है, ये तो बताया था आपको अभी। इन्फिनेटिव कहाँ यूज कर रही हूँ बेटा अभी तुम्हारा two plus V one infinitive होता है, लेकिन यूज कहाँ कर रही हूँ मैं? आप सुनो ध्यान से, पहले अभी नेक्स्ट क्वेश्चन जब आएँगे तो आगे का क्वेश्चन पहले से क्यों पूछ लेते हो? मुझे नहीं समझ में आ रहा था क्या करूँ। मैं जानती हूँ कैसे तैरा जाता है और उसने मुझे सिखाया कैसे ड्राइव करते हैं। समझ नहीं आ रहा था क्या करूँ। I wondered what to do. I know how to swim. He taught me, teach का सेकेंड फॉर्म है, taught me how to drive. जरा देखो ध्यान से, what to do, how to swim and how to drive. क्या है ये? अगर how, no, देखो नो है ना, सॉरी, अगर नो, वंडर, वंडर है, टीच का सेकेंड फॉर्म टॉट था, लर्न और discover are followed by infinitive. What is infinitive? Infinitive मतलब टू का, टू प्लस वर्ब का बेस फॉर्म। कहाँ दिख रहा है टू प्लस वर्ब का बेस फॉर्म? जरा देखो तो यहाँ पे है ना। I know swimming वो तो चलेगा, I know driving वो भी चलेगा, लेकिन I know to swim ये नहीं चलेगा। अगर know, wonder, teach, learn, discover के बाद इन्फिनेटिव आए तो आपको इन्फिनेटिव के पहले एक डब्ल्यू एच फैमिली जरूर आना चाहिए। क्या कहा मैंने? अगर know, learn, wonder, teach, discover वगैरह के बाद एक इन्फिनेटिव आए तो इन्फिनेटिव के पहले एक रिलेटिव प्रोनाउन का आना बहुत जरूरी होगा। ठीक है, बताओ कोई प्रॉब्लम?
और ये आप डब्ल्यू एच फैमिली में पढ़ रहे हो, ये वर्ब में भी इंपॉर्टेंट है। आ, अजीत, दो बार एक, एक अगर डेबिट हो गया ना बेटा, तो आप मेल डाल दो एक online at K D campus dot O R G में, आपका जो एक्स्ट्रा कट गया वो रिफंड हो जाएगा। लेकिन अजीत एक चीज जानना, आपका मेल जिस दिन हमारे पास आता है उसके विद इन टू डेज हम रिफंड कर चुके होते हैं। लेकिन आप एक बार बैंक से भी पता करना, क्योंकि आजकल तो मतलब तुम सोचो इतने हाई ग्रेड का बिजनेस मैं चला रही हूँ, पिछले डेढ़ महीने से हम रोते रह गए कि भाई हमें चेकबुक तो दे दो, हम पेमेंट कैसे करें अपने स्टाफ को सबको। डेढ़ महीने के बाद हमको चेकबुक मिला है, ठीक है, मतलब पंद्रह दिन तो ऐसे ही घुमाता रहा, उसके बाद फिर official लेटर लिखे, फिर मेल किए। बैंक का थोड़ा सिस्टम खराब चल रहा है, लेकिन हमारे तरफ से दो दिन में आपका रिफंड हो जाएगा। टेस्ट सीरीज बेटा मैं आपको बता दूं वैशाली एंड एवरीवन, मेंस का जो टेस्ट सीरीज चल रहा है बहुत बढ़िया टेस्ट सीरीज चल रहा है, पूरा इंग्लिश फाइनल प्रूफ रीडिंग करके मैं दे रही हूँ। इसीलिए मेरा आपसे बिल्कुल एक ही सजेशन है, इंग्लिश का और प्री का टेस्ट पेपर आप जरूर दो, क्योंकि उसका पूरा कंप्लीट प्रूफ रीडिंग मेरी तरफ से होके जाता है। एट फिर से बताइए, एट मैंने वंडर समझ में नहीं आ रहा था क्या करूं, ठीक है। डब्ल्यू एच फैमिली में हाउ कैसे है बेटा, वही तो बात है ना, सारा डब्ल्यू एच फैमिली क्वेश्चन पूछता है, हाउ भी क्वेश्चन पूछता है, इसलिए हाउ में डब्ल्यू डब्ल्यू नहीं है तो भी वो है। यस मुझे पता है बेटा, वो आपको नेक्स्ट क्लास में मैं पढ़ा भी दूंगी और दे भी दूंगी, ठीक है। आप लोग को कुछ भी अगर लग रहा है कहीं से कुछ छूटा हो या कोई भी बात हो तो आप मुझे इमीडिएटली मैसेज करो। जैसे अभी एक ने मुझे मैसेज किया था, मुझे याद आ गया, थोड़ा सा एक आध पोर्शन कहीं छूट जाए, क्योंकि मैं जानती हूँ अपने तरफ से पूरा दे रही हूँ, एक आध पॉइंट शायद मेरे बुक में है जो मैं नहीं दूं तो आप करवा दो, याद करा देना बस, ठीक है, अदरवाइज पूरा दे रही हूं मैं। चलिए ये जरा देखो तो पहले फटाफट।